Let's talk about India versus Canada. मुकाबला जो है वो फ्लोरिडा जा रहा है। फ्लोरिडा में पिछला मैच जो था वो बारिश में धुल गया था बाय the way, पर अब इस मुकाबले में ये वाला जो मैदान है ये अच्छा मैदान है, इसमें इस तरीके की पिच नहीं मिलेगी, इसमें थोड़ी सी बैटर फ्रेंडली पिच मिलेगी, इसमें थोड़ी सी स्पिनर्स के लिए ज़्यादा जगह मिलेगी। And that brings me to my big question about India versus Canada. Ravindra Jadeja की तरफ क्या सोच रहे हैं कप्तान रोहित, क्योंकि पिछले मैच से आपको बहुत क्लियर संकेत मिले, अगर आपको उनको ना बैटिंग करानी है ना आपको उनको बॉलिंग करानी है, तो फिर वैसे तो उस मुकाबले में आप संजू सैमसन को भी खिला सकते थे, क्योंकि छह गेंदबाजों के विकल्प तो आपके पास ऑलरेडी हैं कि आपके पास चार फास्ट बॉलर हैं, आपके पास अक्षर पटेल हैं और शिवम दुबे भी आपको थोड़ी गेंदबाजी देते हैं, तो why why Jadeja? I think ऐसा प्रतीत हो रहा है कि अक्षर इस रेस में आगे निकल चुके हैं। कप्तान ने, भारतीय टीम ने अब ये मन बना लिया है कि अक्षर पटेल जो है वो हमारे primary left arm spinner slash batter, वो जो ऑलराउंडर की कैटेगरी है वो होने वाले हैं। कुलदीप यादव जैसे ही अंदर आते हैं वो तो पक्का खेलेंगे खेलेंगे। अगर आगे भी पिच कभी भी आपको मिली जिसमें तीन पेसर्स खिलाने पड़ रहे हैं, या फिर कभी आपको ये चुनना पड़े मैं सिर्फ दो ही स्पिनर्स के साथ उतरने वाला हूँ और पिच उतनी ज़्यादा डेंजरस ना हो जैसी हमने न्यूयॉर्क में देखी, तो रविंद्र जाडेजा के खेलने के चांसेस थोड़े से कम लग रहे हैं। I think उस वाली रेस में जो है वो अक्षर पटेल आगे भाग चुके हैं। उसके अलावा अब भारतीय टीम ने ऑलमोस्ट सारे बॉक्सेस टिक कर दिए हैं। Virat Kohli ने अभी भी रन बनाने हैं, क्योंकि ये एक ज़रूर सवाल रहेगा कि क्या यशस्वी को खिलाया जा सकता है, should we go to him, और फिर बैटिंग ऑर्डर में थोड़ा बदलाव कि शिवम को छोड़ दीजिए। वैसे भी शिवम को तो आपने तैयारी इनकी सिर्फ फ्लोरिडा और वेस्ट इंडीज़ वाले मैदानों के लिए की थी, तो उनका फॉर्म में आना दोनों हाथों से थम्स अप है। शर्मा का पहली पारी में रन बन गए थे यहाँ पर, उसके बाद दो बारी में रन नहीं बने हैं, but then Virat Kohli I think will be fine यार। मैं तो अभी भी बैक कर रहा हूँ, मुझे लगता है कि Virat Kohli अभी भी रन बनाएंगे, हो सकता है इसी मैच में बहुत सारे रन बना दें, क्योंकि he is not out of form right. बहुत ज़बरदस्त फॉर्म यहाँ से लेकर गए थे और कनाडा के खिलाफ अगर अच्छा खेलते हैं, जो कि खेल लेंगे, थोड़ा सा अपने आप को अगर समय देंगे, I think this could be his game. Player of the match performance by Virat Kohli is what I am anticipating, expecting, और that's my wish as well. Canada को हल्के में आंकना नहीं है, पर uh, मुझे नहीं लगता कि जो फ्लोरिडा के मैदान के ऊपर वो भारतीय टीम को कोई सीरियस चुनौती दे पाएगी। I think India will win this one.